Welcome students, एक बार फिर आप सभी लोगों का Chemistry की क्लास में बहुत-बहुत स्वागत है Students, आप सभी को पता है कि हम सभी लोग 11th क्लास में जिस चेप्टर को पिछले कुछ एक वीडियो से study कर रहे हैं उसका नाम है परमाणू सनरचना या जिसको हम बोलते हैं Atomic Structure Atomic Structure में आज हम लोग एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग और एक बहुत ही important topic पर discussion करने वाले हैं Topic क्या है उसको हम सीधे question के form में ले लेते हैं कि question आप से paper में किस तरह से आता है देखो आप से question पूछा राता है electron की द्वैती प्रकृती से आप क्या समझते हैं या फिर आप से question पूछा राता है पदार्थ की या द्रव्य की द्वैती प्रकृती से आप क्या समझते हैं और इसे स्पस्ट करने के लिए डी ब्रोगली समीकरण का उलेख कीजिए या इसकी विर्थपत्ती कीजिए जो मैंने बोला है उसको लिख लीजिएगा कई बार पूछा राता है इस question को हम कैसे solve करेंगे हमको ये चीज देखनी है ठीक है अब देखो इस question के solution को हम दो parts में बाट देते हैं पहला part है कि आपको class 11 के point view से पढ़ना है तो इसको लिखने का थोड़ा सा format simple कर दूँगा मैं क्योंकि हमें 11 को focus करना है मगर यहां हम 11 को जादा तर focus नहीं करते हैं मैं आपको जब भी पढ़ाता हूँ मैं हमेशा कहता हूँ कि हमें topic को complete पढ़ना चाहिए detail में पढ़ना चाहिए और जितने तरहे के question हम पे हो सकते हैं उन सभी questions को यहां हमें cover करना चाहिए इसलिए हम पहले simple करके topic को समझ लेते हैं फिर थोड़ा सा extend करके हम और देख लेंगे और उसके बाद हम इस topic पर numerical question करेंगे तब जाकर कि यह topic complete होगा और इस video में मैं आपको पूरे numerical question तक करके topic को finish करने की कोशिस करूँगा तो आईए सबसे पहले हम लोग देखते हैं यह कुछ headings मैंने लिख रखी है time बचाने के लिख रखी है तो सबसे पहले हम बात करते है प्रकाश की द्वैती प्रकृती क्या होती है द्वैती प्रकृती जिसको हम English में कहते है dual nature dual nature को भी आप ऐसे समझ लो जैसे आप लोग न देखा होगा कुछ film होती है उसमें कोई hero होता है उसके double role होते है एक गाउँ वाला रहता है एक शहर वाला रहता है एक अमीर रहता है गरीब रहता है गुंडा रहता है एक सिधा वेक्ती रहता है देखाऊगा न डबल डबल रोल टाइप के ठीक वैसा ही डबल रोल डबल रोल को अब हम यहाँ पर द्वैती प्रकृती बोल रहे है जो dual nature है वो basically कहलो कि डबल रोल है तो जो हमारा प्रकाश होता है Einstein का मानना है कि जो प्रकाश होता है उसके दो रोल होते है डबल रोल होते है उसकी द्वैती प्रकृती होती है Einstein का मानना क्या है कि जो प्रकाश होता है उसकी द्वैती प्रकृती होती है प्रकाश तरंग के रूप में चलता है यह उसकी एक प्रकृती है प्रकाश कण के रूप में चलता है यह उसकी दूसरी प्रकरती है प्रकाश तरंग के रूप में चलता है इस बात की पुष्टी करने के लिए हमारे पास दो प्रयोग है एक का नाम है विवर्तन विवर्तन यह जिसको हम इंगलिश में कहते है डिफ्रेक्शन और दूसरे का न interference इन दोनों से ही किस बात की पुस्टी होती है कि प्रकाश तरंग प्रकृति को प्रदर्शित करता है ठीक है मतब प्रकाश का जो नेचर है वो तरंग के तरह है इस तरह से ये किस बात से proof होता है नंबर एक विवर्तन से नंबर दूसरा व्यतिकरण से नंबर एक diffraction से नंबर दूसरा interference से देखो विवर्तन आप कुछ बच्चे पूछेंगे इसमें सर विवर्तन क्या होता है सर व्यतिकरण क्या होता है विवर्तन और व्यतिकरण आपको सीखने के ल पर बता रहा हूं, जैसे एक कोई तरंग चली, उसको हमने किसी सूक्ष्म शिद्र से गुजारा, तो हमने देखा कि वो मुढ गई, जारी थी सीधी, मगर जब हमने किसी सूक्ष्म शिद्र से गुजारा, तो वो अपने रास्ते से थोड़ा सा मुढ गई, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं विवर्तन देखो मैं फिर बोल रहा हूं मैं यहां विवर्तन व्यतिकरण को डीटेल में ले रहा हूं मैं किवल अपने को इसने पॉइंट बता रहा हूं कि जो विवर्तन है जो व्यतिकरण है ये वो दो घटना हैं जिससे हम ये सिद्ध करते हैं कि जो प्रकाश ह वो तरंग प्रकृती में चलता है अब दूसरा रोल होता है या जो दूसरी प्रकृती होती है वो होती है कण प्रकृती और कण प्रकृती को प्रूफ करने के लिए हम देखते हैं प्लैंक का क्वांटम सिध्धांद यह दूसरी थियोरी है प्लैंक का क्वांटम सिध्धांद जिसको हम बोलते हैं प्लैंक क्वांटम थियोरी इसके माध्यम से हम प्रूफ करते हैं कि प्रकाश जो है प्रकाश कन प्रकृति को प्रदर्शत करता है प्रकाश में बेसिकली जो कन है वो छोटे छोटे उर्जा के बंडल है जिसको हम क्या बोलते है फोटॉन इसके रिगार्डिंग आप सबी लोगों ने पढ़ा हुआ है प्रकाश बैद्धुत प्रभाव तो प्रकाश सिध्धान्त का ही एक पार्ट है तो हम से कभी कभी पूछा जाता है कि प्रकाश बिद्धुत प्रभाव प्रकाश के किस गुण की व्याख्या करता है तो याद रखे गया प्रकाश बिद्धुत प्रभाव प्रकाश की कन प्रकृति की व्याख्या करता है विवर्तन और व अब जो आइंस्टाइन थे उनका मानना था प्रकाश को लेकर एक नए वेज्ञाने का आते हैं फ्रांस के साइंटिस्ट है पूरा नाम था लुईस डे ब्रोगली यह उसकी इंगलिश लिखी हुई है लुईस डे ब्रोगली कभी-कभी इसको डे पढ़ते हैं कुछ लोग डी पढ़ते हैं मैंने दोनों चीज़े लिखी हैं या लिखा हुई डे और आगे लिखा है डी तो दोनों चीज़े हैं पूरा नाम ला लेकर के कैबल मैं इतना पढ़ूँगा डी ब्रोगली यह दे ब्रोगली तो जो फ्रांस के साइंटिस्ट है जिनका नाम था लुई दी ब प्रकृति हो सकती है मतलब matter itself वो तो कण के रूप में already है भाई पदार्थ है पदार्थ के पास द्रवमान होता है द्रवमान है मतलब कण है स्पेस इस्थान घिरता है तो द्रव्य अपने आप में कण प्रकृति को तो दर्शाहिरा है साथी साथ डिवरोगली कहते हैं कि वो क कण प्रकृति के साथ साथ तरंग प्रकृति को भी प्रदशत करता है मतलब द्रव्य की भी दो प्रकृति होती है कण प्रकृति भी होती है और तरंग प्रकृति की होती है तो इस पूरे overall process को हम कैसे बोलेंगे उसको पहले समझिएगा तो यहां लिखेंगे डी ब्रोगली के अनुसार डी ब्रोगली के अनुसार गतिशील सूक्ष्मकण ध्यान से समझना यह सूक्ष्मकणों पर ही ज्यादा तर लागू होता है गतिशील सूक्ष्मकण भी द्वैती प्रकृती द्वैती प्रकृती दर्शाते हैं अर्थात यह कन के साथ साथ तरंग प्रकृति को भी प्रदर्शत करते हैं प्रदर्शत करते हैं ठीक है और ऐसा नहीं उन्होंने हवा में इस चीज को बोल दिया उन्हेंने इस चीज को प्रूफ करके दिखाया कि द्रव्य जो है वो भी द्वति प्रकृति को दर्शाते हैं वो भी कन प्रकृति के साथ साथ तरंग प्रकृति को दर्शाते हैं और यह उन्होंने एक proof किया, proof करने के समय उन्होंने एक equation दी, इस equation को हम बोलते है, D-Brogly का equation, और वो equation क्या होती है, आप याद करिए, lambda बराबर होता है, h बटे m into v, या इसको हम बोलते है, lambda बराबर h बटे p, अब कहां से आई ये equation अभी हम बात करते हैं अभी देखो मैंने आपको क्या बताया कि मैं आपको जो topic पढ़ा रहा हूँ उसके मैंने दो हिस्से कर दिये पहला हिस्सा क्या कर दिया कि 11th class का question अगर आता है तो आप उसके answer को कैसे लिखोगे और दूसरा हिस्सा कि इससे कुछ भी आता है तो आप इसको कैसे बताओगे तो अभी मैं 11th पर move कर रहा हूँ अब हम आपसे बोलें कि deep रोगली समीकरण के बारे में आपको लिखना है तो आप क्या लिखोगे तो आप क्या बोलोगे आइंस्टाइन के अनुसार प्रकाश की द्वयत प्रकृती होती है अर्थात प्रकाश तरंग प्रकृती के साथ साथ कन प्रकृती को भी प्रदर्शत करता है आइंस्टाइन के इस विचार से प्रभावित होकर फ्रांसीसी वेग्यानिक लुईस डी ब्रोगली कहते हैं कि जिस तरह से प्रकाश की द्वयत प्रकृति हो सकती है उसी प्रकार द्रव्यर या कहें तो गतिशील सुक्ष्मकन की भी द्वयत प्रकृति होती है अर्थात वह कण रूप के साथ साथ तरंग रूप में भी चल सकता है चलता है तरंग प्रशित करता है और इसी को उन्होंने एक समीकरण के माध्यम से प्रूफ किया इस समीकरण को हम बोलते हैं डी ब्रोगली समीकरण और डी ब्रोगली समीकरण में equation का हुदा lambda बराबर h बटे mv equation number one या lambda बराबर h बटे p equation number two इसमें यह जो lambda है यह है तरंग देर है आपको देखो मैंने बताया था कि यह हमारी एक तरंग है इस तरंग में यह श्रंग है यह गर्थ है इन श्रंगों के बीच की दूरी को हम तरंग देर कहते हैं lambda कहते हैं तो lambda का समीकरण में होना इस बात को बताता है कि उसमें तरंग प्रकृति है समझ में आया ना lambda हम किसी तरंग का ही निकाल सकते हैं अगर कोई तरंग नहीं है तो थोड़ी ना हम उसका lambda निकाल पाएंगे तो मतलब इस समीकरण में lambda है और lambda होने का मतलब है कि उसमें तरंग की प्रकृति है अब देखो इस समीकरण में द्रविमान भी है और वेग भी है तो आप बताओ कण के पास द्रविमान होता है और जब कण के पास द्रविमान है और वेग भी है तो द्रविमान गुणा वे तो यहां लेम्डा का मतलब है तरंग प्रकृति एम इंटू वी का मतलब है कन प्रकृति तो आप देखो इस समीकन में दो प्रकृतियां एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है तरंग प्रकृति कन में भी बदल सकती है कन प्रकृति तरंग प्रकृति में भी बदल सकती है तो ये जो समीकर्ण है ये डीब रोगली ने दिया और डीब रोगली ने कैसे दिया वो हम यहां देखते हैं इन्होंने आइंस्टाइन के विचार से प्रभावित हुए थे तो आइंस्टाइन का मानना क्या था कि E बराबर क्या होता है M C स्क्वेर और आपको पता है कि जो फोटोन है उसकी उर्जा क्या होती है E बराबर H न्यू पढ़ा है देखो मैं इसका अलग से वीडियो बना चुका हूँ जिनोंने बच्चोंने नहीं देखा है वो देखेंगे मैंने फिर बोला है क्रम बद्धता बहुत जरूरी है जो बच्चे रेगुलर नहीं है उन बच्चों के लिए क्या से सिखाया जाए मैं नहीं जानता हूँ आप कोई छोटे-छोटे से वीडियो तो बनाने रहा हूँ मैं रेगुलर्टी से आपको सिखाने के कोशस कर रहा हूँ तो जिन बच्चों ने ये वीडियो ना देखा हो उन बच्चों से मेरा रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देख ले तरंग वगरा के बारे मैंने काफी डिटेल में डिसकस किया है अगर आपको धूड़ने पर नहीं मिलता है वैसे तो मिल जाना चाहिए इसी चेप्टर मे अगर आपको नहीं मिलता है तो उसी वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूं उसको क्लिक करके आप सीरेस वीडियो को देख सकते हैं तो फोटन की जो उर्जा है वो होती है ई बराबर एच नियू और ई बराबर एंसी स्क्वार ये दोनों आइ इस नियू की बेल्यू मतब्स समीकरण चार का मान समीकरण दो में रखो समीकरण आप थोड़ा सा इसको सही करिएगा मैं फोड़ा सा कर दूँ इसे दुवारा से कर दे रहा हूं देखो, e बराबर H नियू है समीकरण एक और दो में देखो, लेट एंड साइड बराबर है तो right hand side क्या हो जाएगा मतलब mc square बराबर क्या हो जाएगा h new ठीक है equation number 3 हो गया अब आप बताओ c बराबर क्या होता है new lambda परंग समीकरण होता है c बराबर new lambda या फिर इसमें हम बोलते new बराबर क्या हो जाएगा c बटी lambda अब इस c बटी lambda का मान समीकरण 3 में रखने पर समीकरण 3 में रखने पर रखिये क्या आएगा क्या होगा mc square बराबर hc बटे lambda ये 1c से 1c cancel हो गया तो lambda बराबर क्या होगा h बटे mc ये समीकरण था प्रकाश को ले करके इसी समीकरण को डीब रोगली ने क्या कह दिया कि जिस तरह प्रकाश की तरंग देर मतब प्रकाश का जो तरंग प्रकृती है और जो प्रकाश की कण प्रकृती है उनके बीच में जिस तरह से सम्मंद होता है उसी तरह से जो द्रव्य है उसकी जो तरंग देर है द्रव्य का जो द्रव्यमान है द्रव्य का जो वेग है उसके बीच में भी सेम संबंद होना चाहिए तो उन्होंने इसी समीकरण को इसी समीकरण को मौडिफाई करके द्रव्य के लिए बनाया जिसको उन्होंने क्या नाम दिया डी ब्रोगली समीकरण कर लोगे ये पूरी भाषा लिखनी पड़ेगी कि ये समीकरण यहां तक जो समीकरण नमबर 6 था ये जो समीकरण है ये प्रकाश को लेकर के था उसके बाद लिखेंगे यदि प्रकाश के स्थान पर M द्रविमान का कोई कण वी वेक से गतिशील हो तो इस समीकरण 6 को D ब्रोगली समीकरण में परिवर्तित करके लिखा जा सकता है जिसको हम बोलते हैं समीकरण नमबर 7 और समीकरण नमबर 8 और ये दोनों समीकरण ही क्यालाते है D ब्रोगली समीकरण कर लोगे से, जल्दी जल्दी से recall करें, हम आपसे paper में question क्या दे रहे हैं, कि electron की द्वैत प्रकृति से आप क्या समझते हो, और electron की द्वैत प्रकृति को सपस्ट करने के लिए, डीब्रोगली ने, जिस समिकंड का उलेक किया, उसका वर्णन करो, उसका derivation करो, उसका निकमन कर अर्थात प्रकाश तरंग के साथ साथ कंड प्रकृति को भी दर्चाता है, यह मानना था, आइंस्टाइन का, आइंस्टाइन के इस विचार से प्रभावित होकर, और फ्रांसी सी वेग्यानिक डीब्रोगली ने बताया, कि जिस तरह प्रकाश की द्वैति प्रकृति होती ह उसी तरह गतिसील सूश्मकंड भी कंड प्रकृति के साथ साथ तरंग प्रकृति को भी दर्चाते हैं, आर्थात उनमें भी द्वैति प्रकृति प्रकृति पाई जाती है, और इस प्रकृति की व्याक्या करने के लिए उन्होंने एक समीकंड प्रसुत किया, जिसको हम बो कोदें डिव रोगली वेव यहां से समझे न प्रकाश की जो तरंग है वह बिदुट्ट् चुमग कि तरंग और जो अन्तर होता है और क्ट्रों में अद्रणे जह आना ही यह पेपर में आता है तो ठीक दिया तो इस तरीके से आपको यह करना है अब जैसे डी ब्रोगली ने बोल तो दिया कि कण गती सील सूच में कण की द्वयत प्रकृती होती है तो बोलने से तो कोई मानेगा नहीं इन्होंने इसको प्रूफ भी किया जैसे इलेक्ट्रॉन है तो आपको पता है तो इलेक्ट् का फिक्स द्रवमान है मतलब इलेक्ट्रॉन में अगर फिक्स वेलोसिटी दे दी जाए तो इसका संवे कैसा हो जाएगा निश्चित हो जाएगा इलेक्ट्रॉन के पास द्रवमान है मतलब इसका मतलब इलेक्ट्रॉन की कांसी प्रकृती है कंण प्रकृती है यह तो आपक कुछ घटना न्यूट्रॉन भी शो करता है तो न्यूट्रॉन विवर्तन की जो घटना है इससिद होता है कि जो गतिसील सूश्मकन होते हैं वो तरंग प्रकृति को भी दर्शाते हैं कई नए उपकरण जो है वो इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति पर आधारित है उस उपकरण का नाम क्या है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो उपकरण है वो इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति पर आधारित है ध्याम रखना तो इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति कई M भी बताता है कन प्रकृति मतलब कहें तो जो तरंग प्रकृति है और जो कन प्रकृति है वो एक दूसरे के क्या होती है वियुत क्रवानुपाती होती है मतलब कहने का यह हुआ कि यदि हमारे पास कन का मान बड़ा है काफी बड़ा कन है तो तरंग प्रकृति क्या हो कम हो जाएगी मतलब कहने का मदब आप देखो घरों में बहुत सारा सामान रखा रहता है तो वो कण के रूप के रूप में ही तुर रहता है कण का मतलब MASS PARCAL जहां पर रखा है वह वह रखा है वह क्यों रखा रहता है क्यों रखा रहता है sono είναι jsब कपने उसरा क्या होने लगती है, बढ़ने लगती है, मतलब कण प्रकृति और तरंग प्रकृति एक दूसरे के क्या होते हैं, वित्क्रमानुपाति होते हैं, यह सारा मानना था किसका डीव रोग लेगा, अब हम जल्दी-जल्दी तरंग और कण में अंतर, बिद्दु चुमकिय तरंग और द्रव्य तरंग में अंतर और देख लेते हैं, मैं आपको पता है, मगर आप इसको शब्दों में नहीं लिखवाते हो, बस मैंने यहां पर एक साड़नी बनाई है, और इस साड़नी को आप खुद से समझो, देखो लिखने पे फोकस मत करना, आप पहले समझने की कोशिश करो, फिर तो लिखी लोग आप, लिखा हुआ बोड पर, देखो तरंग और कण में क्या अंतर है, आप ऐसा समझो, कि एक तरंग जो है, वो अंतरिक्ष में फैली हुई होती है, जो आए स्थानी करत होती है, आप खुद से देखो, मोबाइल से आप बात करते हो, तो क्या है, बहुत सारी तरंगे हैं, पूरे में फैली हुई है लगातार तरंगें इधर मूव कर रहे हैं, अधर मूव कर रहे हैं, लगातार गती कर रहे हैं, अपनी जगह फिक्स नहीं है, वो लगातार क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, तो देखो यही लिखा हुआ है, कि एक तरंग अंतरिक्ष में फैली हुई होती है, जो आय स्थान स्थानी क्रत नेश होती है एक कंट्रिक्ष में एक निश्यत इस्धति नहीं होती हैं ये वह सब्सक्राइब कर आए क्या रखा हो गाल्यो कि एक कंट्रिक्ष में निश्यत इस्थानी करत है यह first difference था दूसरा देखो एक ही छेत्र में दो तरंगें व्यतिकरण कर सकती हैं व्यतिकरण को आप ऐसा समझो जैसे हमारे पास एक तरंग है यह ठीक है इस तरंग का यह आयाम है यह मालो तो A1 है, ठीक है, यह हमारे पास एक दूसरी तरंग है, इसका जो आयाम है, वो कितना है, A2 है, अगर दोनों तरंगे माध्यम में एक साथ चलने लगे, जैसे यह है, यह एक वेक्टर है, और इसके आगे एक और वेक्टर है, यह पांच यूनिट है, यह साथ यूनिट है, तो तो पांच और साथ जुड़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा, नया वेक्टर बनेगा, जिसका यूनिट कितना हो जाएगा, बाया यूनिट, उसी तरह से जब दो तरंगे, एक माध्यम में मिलती है, तो संभावना है, कि इन दोनों से एक बड़ी तरंग बन जाए, या यह ने वाल आप इतना समझ दो, कि दो तरंगे, अगर एक माध्यम में चलती है, तो वो जुड़कर एक बड़ी तरंग भी बना सकती है, और चोटी तरंग भी बना सकती है, इस घटना को बोलते हैं, व्यती करण, तो देखो, एक ही छेत्र में, दो कनों व्यती करण समभव नह किसरा देखो अंत्रिक्ष में एक ही छेत्र में दो अत्वा दो से अधिक तरंगे हो सकती है ठीक है जैसे आईडिया की तरंगे अलग है जीयों की तरंगे अलग है मतलब कई तरह की तरंगे हैं एक ही साथ देखो के बहुत सारी तरंगे मिक्स अपर रहती हैं हम बोल रहे हैं ह उसकी तो अपनी एक इनिश्य तिस्थिती है, कण ने जब इस्थान घेल लिया, उस इस्थान पर कोई दूसरा कण थोड़ी ना सकता है, आप उसको हटाओगे तब कोई दूसरा आएगा, तो यहाँ देखो, अंतरिक्ष में एक ही छेत्र में दो अथवा दो से अधिक तरंगें हो सकती हैं, और एक कण द्वारा ग्रहण, इस्थान दूसरे कण द्वारा प्राप्त नहीं की एड़ा सकता, यह third difference है, तरंगों को गिना भी या सकता, कणों को गिना जा सकता है, यह four, four difference है, यह difference किसम बताते हैं, तरंग और कन के बीच में, अब हम लास्ट पॉइंट और देख लेते हैं, कि बिद्दुचुम्ब की तरंग और द्रव्य तरंग या जिसको बोलते हैं, matter waves में क्या अंतर होता है, उसको और देख लेते हैं, देखें एक छोटा सा टॉपिक और है, यह आना चाहिए आपको, ब बिद्दुचुम्ब की तरंग, दमाग में बैठा लिया, दूसरा, जैसे हमने कहा कोई कन है, है तो वो कन, मगर जब वो गती कर रहा है, तो डीब रोगली क्या कहते हैं, कि कन के साथ साथ उसमें कौन सी प्रकृतिय राती है, तरंग प्रकृतिय राती है, तो किसी कन से प्रमित होने वाली तरंग, मेटर वेव है, और सूर्य से आने वाली जो तरंग है, वो विद्दुचुम की तरंग है, अब वही दोनों जो तरंग हैं, उनको दमाग में रखकर ये पांचों डिफरेंस देखिए, तुरं तुरंत हो जाएंगे, जैसे खुद देखो, आपक इलेक्ट्रो मेगनेटिक वेव को मैंने डिटेल में बताया है, मैंने आपको बताया है कि इलेक्ट्रो मेगनेटिक वेव में दो तरह के वेक्टर होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रिकल वेक्टर, दूसरा होता है, मेगनेटिक वेक्टर जो एक दूसरे के लंबवत, तरंग क के लंबवत बिद्धुत और चुम्ब की छेत्र होते हैं यह इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेव में होता है मैटर वेव में इलेक्ट्रिकल वेक्टर मैगनेटिक वेक्टर नहीं होते हैं या कहें तो मैं मैटर वेव में बिद्धुत और चुम्ब की छेत्र से संबंदित नहीं हो और वो दोनों एक दूसरे के लंबबत होते हैं, परफेंडिकुलर होते हैं, ठीक है, दूसरा है, electromagnetic wave किसी स्रोथ से उत्पन होती है, उससे सूर्य है, उससे आने वाला प्रकाश है, तो सूर्य से उत्पन हो रही है, तो electromagnetic wave के लिए किसी स्रोथ से उत्पन हो रही है, और ये द्रव्य से related तरंग है, द्रव्य गती करेगा तो तरंग होगी और द्रव्य गती नहीं करेगा तो तरंग थोड़ना उत्पन होगी तो इसका मतलब ये द्रव्य से related है, matter से related है, ये किसी स्रोथ से उत्पन नहीं हो रही है कि ऐसा सुरूत रखा हुआ है और उससे matter wave अपने आप निकल रही है, ऐसा नहीं होता है, जब वो particular matter गती करेगा, तब उसमें तरंगी गुणा आ जाएगा, वो अलग चीज है, बर अपने आप उससे सर्जत नहीं होती है, तो हमने देखा कि विद्धुचुम की तरंगा तो सर्जत होती है, मगर जो matter wave होती है, वो द्रव्य से संबंदित हैं, द्रव्यकन से संबंदित हैं, ये किसी सर्जत से उससर्जत नहीं होती है, तीसरा point देखो, सभी electromagnetic wave प्रकाश के वेग से गती करती है, अब electromagnetic wave में कई तरह की wave होती है, गामा rays, X rays, अल्ट्रा वालेट rays, इं गति से सचलती हैं, नमबर दूसरा, कि elektron से निर्मित तरंग है, तो उसका जो आपका wave होगा, वो अलग होगा, neutron से निर्मित तरंग होगा, तो किसी सभी द्रव्यत तरंग है, भिन्न-भिन बिन-वेग से गती करती हैं, और इनका wave प्रकाश के वेग से क्या होता है, कम होता है यह third difference है चोथा है इने संचरण के लिए माध्यम की आवशक्ता नहीं होती है निरवात में भी चल सकती है तो बीच में तो निरवात पड़ता है न बगर निरवात से होती हुई प्रकास तरंगे यहां तक आती है इसका मदब विदुचुम की तरंग को चलने के लिए प्रकास की द्वात प्रकास की द्वात प्रकृति क्या है यह सारी चीज़े मैंने आपको समझाने की कोशिस करी है आप इतनी चीज़ों को इंटर रिलेट पहले करिए फिर किताब जरूर पढ़िए मैं आपको फिर बोलता हूं किताब जरूर पढ़े किताब पढ़ने से थोड़ा सा आपको पता चलेगा कि क्या चीज़ बताई जा रही थी क्योंकि देखो एक वीडियो में मैं concise तो कर सकता हूं 30-35 मिट के वीडियो में मैं आपको जल्ली जल्ली चीज़ें बता ही सकता हूं सामने बैठ करके पढ़ना अलग चीज होती है और वीडियो में बताना एक अलग चीज है फिर भी मैं पूरी कोशिस करता हूँ कि आपको जितनी चीजें बताने की हो सकती है each and everything में आपको देने की यहां कोशिस करता हूँ फिर भी आप किताब पढ़ोगे तो आपको और अच्छे चीज समझ में आएगी अब हमें करने हैं इस पर सवाल अब अगर सवाल को हम इसमें ले लेते हैं तो यह बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा इसलिए मैं क्या करता हूँ डीब रोगली समीकन पर आधारित पांचे सवाल हम लोग पांचे सवाल करते हैं और भी ज़्यादा करेंगे तो उन सवालों को हम सेकंड वीडियो में कवर करतेंगे तो डीब रोगली का यह फर्स्ट वीडियो यहाँ पर कंप्लीट होता है आप जादा से जादा दोस्तों तक इसको ज़रूर शेयर कीजिए लाइक कमेंट कीजिए उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा थेंक यू थेंक यू वेरी मच